इस वीडियो में मैं आपको दोस्तों बताने वाला हूं कि दोस्तों आप कैसे अपने फेसबुक का पासवर्ड उसे आप कैसे दोस्तों चेंज कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे तरीका बताने वाला हूं जिसके माध्यम से दोस्तों आप इधर अपना फेसबुक का पासवर्ड उसे आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अगर आप चाहते हैं अपने फेसबुक का पासवर्ड चेंज करने के लिए तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको इधर प्ले स्टोर में आ जाना होगा। प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों ऊपर से में सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर दोस्तों क्लिक करने के बाद इधर आपको फेसबुक क्लिक कर सर्च कर देना है। दोस्तों आप जैसे ही इधर फेसबुक क्लिक कर सर्च करते हैं उसके बाद इधर आपको देखने को मिलते हैं फेसबुक एप्लीकेशन। अब दोस्तों आपको इधर प्ले स्टोर से अपडेट चेक कर लेना है, अगर अपडेट आए तो इधर आपको अपडेट कर लेना है। इससे दोस्तों ये होगा कि जो भी फेसबुक में न्यू न्यू फीचर आया होगा इधर आपको देखने को मिल जाता है। और ये भी हो सकता है कि अगर आप इधर अपडेट ना करते हैं तो क्या पता इधर आपका जो पासवर्ड है वो चेंज ना हो, ठीक है। तो पहले दोस्तों आपको इधर फेसबुक एप्लीकेशन का अपडेट चेक कर लेना है प्ले स्टोर से एंड उसको इधर आपको सिंपल से ओपन कर लेना होगा। अब दोस्तों आप जैसे ही ओपन करते हैं कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं इधर से अपने फेसबुक का पासवर्ड अगर आप चाहते हैं उसको चेंज करने के लिए तो उसके लिए दोस्तों ऊपर से हमें देखने को मिलता है थ्री डॉट ऑप्शन, इस पर कर देना होगा क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना है कुछ स्क्रॉल। Then दोस्तों आप जैसे ही स्क्रॉल करते हैं उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेटिंग एस प्राइवेसी। सिंपल दोस्तों आपको सेटिंग एस प्राइवेसी इस पर क्लिक कर देना होगा। Then दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद उसके बाद इधर आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ऊपर से में प्रोफाइल एंड उसके नीचे देखने को मिलता है आपका जो भी प्रोफाइल होगा वो देखने को मिल जाता है। तो अब आपको क्या करना है, आपको करना है कुछ स्क्रॉल। Then आप जैसे ही स्क्रॉल करते हैं उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है सिक्योरिटी एंड उसके नीचे ही देखने को मिलता है एक ऑप्शन सिक्योरिटी एंड लॉगिन, ठीक है। सिंपल दोस्तों आपको सिक्योरिटी एंड लॉगिन इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना है थोड़ा सा वेट। अब दोस्तों आप जैसे ही वेट करते हैं उसके बाद आपको करना है कुछ स्क्रॉल। Then दोस्तों आप जैसे ही स्क्रॉल करते हैं उसके बाद आपको देखने को मिलते हैं लॉगिन, ठीक है। अब आपको इधर ऑप्शन देखने को मिलते हैं जैसे कि चेंज पासवर्ड, ठीक है। तो आप इधर से अपने पासवर्ड को आप इधर से चेंज कर सकते हैं। सिंपल से आपको चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर देना होगा। चेंज पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद देखने को मिलते हैं ऊपर साइड में करेंट पासवर्ड, ठीक है। और नीचे साइड में इधर आपको न्यू पासवर्ड और उसके नीचे रीटाइप न्यू पासवर्ड, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं इधर से अपने पासवर्ड चेंज करने के लिए तो जो आपका ओल्ड पासवर्ड है यानी कि पुराना पासवर्ड, वो इधर आपको अपने ओल्ड पासवर्ड को डाल देना होगा। तो दोस्तों अगर आपको अपने पुराना पासवर्ड याद है तो इधर आपको अपने करेंट पासवर्ड को डाल देना होगा। उसके बाद दोस्तों आप इधर से बहुत आसान तरीके से अपने न्यू पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि पुराना पासवर्ड आपको ऊपर साइड में डाल देना है एंड उसके बाद इधर आपको नीचे साइड में न्यू पासवर्ड डाल देना है और फिर से दोस्तों आपको न्यू पासवर्ड को आप इधर री एंटर कर देना है, ठीक है। इतना दोस्तों कर लेते हैं तो आपका जो पासवर्ड इधर आपका चेंज हो जाता है। तो दोस्तों अगर आप इधर लॉगिन कर चुके हैं तो अब आप इधर से अपने पासवर्ड को आप इधर से चेंज कर सकते हैं। बट दोस्तों अगर आप चाहते हैं, अगर आप लॉगिन भी नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं उधर से अपने पासवर्ड को चेंज करने के लिए तो आप कैसे कर सकते हैं, चलिए हम आपको बताते हैं।
तो दोस्तों दूसरा तरीका ये है कि अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ऊपर सर में आपका जो भी मोबाइल नंबर है इधर आपको अपने मोबाइल नंबर को डाल देना होगा। जो भी आपका इधर मोबाइल नंबर है दोस्तों आपको ऊपर सर में अपने मोबाइल नंबर को डाल देना होगा। उसके बाद दोस्तों देखने को मिलते हैं पासवर्ड, तो आपको इधर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। अगर आपको दोस्तों पासवर्ड याद नहीं है तो आपको फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं फाइंड your account. तो दोस्तों अब आपको इधर क्या करना है, जो भी आपका दोस्तों इधर मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को आपको इधर डाल देना होगा। अगर आपका दोस्तों ईमेल आईडी से आपका फेसबुक अकाउंट है तो आप इधर से क्लिक कर सकते हैं, जैसे कि search by email address instant, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपको फाइंड अकाउंट इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना है थोड़ा सा वेट। एंड दोस्तों आप जैसे वेट करते हैं ऊपर से हमें देखने को मिलते हैं चॉइस your account, तो आप इधर से अपने अकाउंट को आप इधर से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना है थोड़ा सा वेट। एंड दोस्तों आप जैसे वेट करते हैं उसके बाद आपको देखने को मिलते हैं एक ऑप्शन, जैसे कि इधर आपको जैसे कि दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं दो ऑप्शन, जैसे कि गेट कोड और लिंक we I S M S, और एक आपको इधर इंटर पासपोर्ट टू लॉगिन। तो सिंपल दोस्तों आपको इंटर पासपोर्ट टू लॉगिन इस पर क्लिक करके आपको कंटिन्यू कर देना होगा। इतना दोस्तों करने के बाद उसके बाद इधर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आपको फॉरगेट पासवर्ड इस पर क्लिक कर देना है। इस पर दोस्तों क्लिक करने के बाद देखने को मिलते हैं गेट कोड और लिंक we I S M S, इस पर क्लिक करके आपको कंटिन्यू कर देना है। इतना दोस्तों करने के बाद आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है फेसबुक एप्लीकेशन से लिंक, उस पर आपका कोड जाएगा। एंड दोस्तों आप जैसे ही अपने कोड को डाल लेते हैं उसके बाद आपको ऊपर से हमें देखने को मिल लेते हैं क्रिएट ए न्यू पासवर्ड। तो आप इधर से बहुत आसान तरीके से अपने पासवर्ड को आप इधर क्रिएट कर सकते हैं। सिंपल से आपको न्यू पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको इधर एक छः कैरेक्टर का आपको इधर पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। आप दोस्तों अपने पासवर्ड रखते वक्त आप इधर चार अल्फ़ाबेट एंड चार नंबर भी आप इधर रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सिंपल से आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो पासवर्ड है इधर आपका चेंज हो जाता है। तो दोस्तों आप कुछ इस तरीके से अपने Facebook Ka Password उसे आप चेंज कर सकते हैं। सो I hope का आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहले बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपका एनी कोई क्वेश्चन है तो मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं उधर आपको रिप्लाई दे दूंगा। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी सही नेक्स्ट वीडियो।